अमेरिका के पूर्व राश्ट्रिपती डॉनल्ड ट्रम्प एक बार फिर कानूनी दाव पेंच में उलजते नजर आ रहे हैं। इस बार मामला है क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स के गायब होने का। दरसल साल 2021 में राश्ट्रिपती चुनाओ हारने के बार ट्रम्प पर कई क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स अपने घर ले जाने के आरोप लगे थे जिस पर जाज करते हुए जस्टिस डिपार्टमेंट की स्पेशल काउंसिल के प्रोस्टिक्यूटर्स ने अब हाल ही में ट छोड़ने के बाद क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स को नहीं लोटाने के मामले में आरोपी माना गया है साथ ही उनके वकीलों को उन पर इल्जाम लगाया जाने की सूचना भी दी गई है ट्रम्प के मुताबिक एक राजनीतिक चाल है ट्रम्प का कहना है कि अमेरिका के लिए एक इतिहासिक पल है क्योंकि इतिहास में पहली बार किसी मौझूदा या पूर्व कमांडर इनचीफ को ऐसे गंभीर आरोपो का सामना करना पड़ रहा है अपने उपर लगाय गए आरोपो को पूर्व राश्च्रपती ने वरतमान राश्च्रपती जो बाइडन के राजनीतिक कदम के रूप में पेश करने की कोशिश की है ट्रम्प अगले साल राश्ट्रपती के चुनाओं में जो बाइडन के खिलाफ रिपब्लिकन पार्टी की ओर से एक सशक्त दावेदार है ट्रम्प आपराधिक आरोपों का सामना करने वाले पहले अमेरिकी राश्ट्रपती है उन पर अपने एक अफेर को छुपाने के लिए एडल्ट एक्टरस को धन देने का भी आरोप है ट्रम्प की कानूनी परिशानिया बढ़ती ही जा रही है वा पहले ही एक पत्रकार के खिलाफ मानहानी का मुगदमा हार चुके है